अब यूट्व चैनल आफ सुप्रीम 60 एंड माइनम इस सुएज बाशबी अभी हमने लास्ट लेक्शर में कैपिसिटर के जो लास्ट लेक्शर में बात ही कर दें जरा उन पर एक बार फोकस कर लेते हैं लास्ट लेक्शर में हमने आपको ये बताया था कि इलेक्ट्रिक फील जो है उसके साथ इनर्जी एसोसियेटर होती है तो ये जो इलेक्ट्रिक फील की इनर्जी है इसको अगर हम कहीं स्टोर कर सकें तो ये हमारे लिए एक बहुत ही बेनिफीशियल हो जाएगा बहुत बहुत बेनिफीशियल हो जाएगा मैं लिए तो जो डिवाइस इलेक्ट्रिकल इनर्जी को इलेक्ट्रिक फील की इनर्जी को स्टोर करने में काम आती है उस डिवाइस को कहते हैं कैपिसिटर ठीक है और simply अगर हम कहा दें कि भाई एक conductor है और दूसरा conductor एक infinite पर रखा है तो मतलब हम कह सकते हैं कि एक conductor जो है वो भी एक capacitor की तरह काम कर सकता है मतलब क्या है कि capacitor is just a conductor capacitor system we can say is just a conductor और two conductors separated by an insulator जब दो conductors एक insulator से separate करके रख दिये जाते हैं उसके बाद हम क्या करते हैं उसके बाद हम एक conductor से Q charge उठाके दूसरे conductor Q पर रख देते हैं इस तरह से हम बोलते हैं कि capacitor जो है वो अपना charge हो चुका है और students जब capacitor charge हो जाता है जब capacitor charge हो जाता है for example कि भाई दो pallet plate conductors हैं अब आपने क्या किया कि आपको इस conductor system में जो की एक insulator मतलब air के medium से separated है आपको इस conductor को या फिर इस capacitor system को इस capacitor system में आपको energy store करानी है इस capacitor system को आपको ऐसा करना है कि इसमें energy store हो जाए तो आप जानते हों कि energy जो store हमें करानी है वो electrostatic energy के form में करानी है तो इसका मतलब हमें इसमें electric fields को store करना है क्योंकि मैंने आपको बताया कि electric field के साथ एक energy associated होती है उसकी अभी हम energy density भी समझेंगे कि energy per unit volume electric field में कितनी होती है उस सब अभी हम आगे समझेंगे ठीक है पहले कुछ ये समझें कि जो energy electric field में associated होती है वो किस तरह से होती है वो because of charge conductor की विज़े से होती है charge conductor separated by an insulator तो सबसे पहले तो ये आपने दो charge conductor रख दिये अब आपने इन दोनों conductors को सबसे पहले आपने ये दो uncharged conductor रख दिये उसके बाद आपने इन conductors को charge किया चार्ज कैसे किया simply हमने कोई ऐसा setup तयार किया जिसकी विज़े से इस से plus q charge निकल के इस conductor में आ जाए तो अगर overall देखेंगे तो इस conductor में plus q charge हो जाएगा और इस conductor में minus q charge हो जाएगा एक electric field हमें मिल जाएगी इस reason में जो कि सिर्फ इन दो conductors के बीच में होगी because as we all know that electric field inside the conductor will always be equal to zero तो कोई भी electric field conductors के अंदर नहीं होगी ये तो मैंने पहले plate capacitor की पहले plate conductors की मैंने बात कर ली थी इसी तरह से दो conductor मालीजे इस spherical इस तरह से रखे होगे मालीजे इस तरह से clear और इससे भी आपने फिल क्या किया q charge उठा के इस पे दे दिया तो यहाँ पे positive charge का distribution हो जाएगा और यहाँ पे negative charge का distribution हो जाएगा इस बार भी इस बार भी यहाँ पे इस system में electric field stored हो चुकी है हमने एक example भी देखा capacitor कहां use होता है तो capacitor fence में use होता है clear मैंने आपको बताया भी था कि किस तरीके से वो काम करता है इन सब की बात हम already कर चुके है ठीक तो यह जो system है यह capacitor system है और इसका जो capacitance होगा वो आपको बताएगा कि इस capacitor की इन दोनों conductors की charge storing capacity कितनी है clear charge storing capacity या फिर electrical electrostatic field या फिर electrostatic energy storing capacity कितनी है clear और वो हमने कहां से निकाला था जब मैं आपको यह बता रहा था कि आप जितना ज़्यादा से ज़्यादा charge transfer कर दोगे जितना इस capacitor पर charge जाएगा या फिर हम बोलें कि जितना इस इस conductor पर positive और जितना इस conductor पर negative charge जाएगा जितना ज़्यादा charge जाएगा उतना ही ज़्यादा इन दोने के बीच में potential difference exist करेगा तो आप जानते हो कि delta V is the potential difference between the conductors of the capacitor clear and which is directly professional to the charge developed on the conductors clear या फिर charge on the capacitor ठीक, capacitor पर charge अगर पूछा जाएगा तो आप positive plate वाला positive conductor पर जो charge होगा वो बताओगे clear तो क्योंकि positive conductor पर जितना charge होगा उतना ही charge negative में negative conductor पर हो जाएगा clear तो charge का magnitude पर जाएगा तो जब हम capacitor पर charge पूछेएगे तो सिर्फ आप charge का magnitude बताएगे clear so delta V is directly proportional to Q यहाँ से एक constant आजाता है यहाँ से जो constant आता है that will be your 1 by C इसकी हमने बात करी थी और फिर हमने आपको यह बताया था कि यही जो C है यह capacitance है इसकी definition भी मैंने आपको last lecture में दी थी उसके बाद जब हम समझ गए कि capacitance actually क्या कर रहा है capacitor क्या कर रहा है energy को store कर रहा है कौन सी energy electrostatic energy किस form में electric field के form में ठीक है कैसे store कर पा रहा है दो conductors लिए अलग-अलग कर दिया और उन पे charge opposite charge develop कर दिये तो भाई electric field बीच में आ गई तो यह खेल है पूरा capacitor का है ना और यह है आपका concept है capacitance का तो अब कितने type के capacitor होते हैं और कितने type के उनका क्या-क्या capacitance होता है इसकी बात हमने आगे करी थी for example pallor plate capacitor ठीक है spherical capacitor cylindrical capacitor इन सब की बात हमने करी थी लेकिन spherical capacitor और cylindrical capacitor का जो capacitance होता है यह हमने अभी नहीं निकाला था तो आज हम उस पर भी proceed करेंगे ठीक है समझ लीजे आज हमें क्या-क्या cover-up करना पहले ठीक है तो आज हम spherical capacitor का capacitance चेक करेंगे फिर हम cylindrical capacitor का capacitance चेक करेंगे उसके बात energy stored in a charged conductor और capacitor मतलब जो हमाई पास capacitor है अगर उसमें charge capital Q आ जाए और दोनों conductors के बीच में जो आपका potential difference है वो V हमाई लीजे तो वो जो capacitor है वो कितनी energy stored करेगा in joules तो इसकी भी बात आज हम करने वाले है कि भाई capacitor में जो energy stored हो रही है वो कितनी energy stored कर पा रहा है ठीक है कितनी energy stored हो रही capacitor में इसकी बात करेंगे उसके बात हम अपना discussion आगे लेके जाएंगे energy density in a parallel plate capacitor में मदब आप जानते हो भाई parallel plate capacitor है जिसके बीच में electric field lines store हो जाती है अब वो जो electric field lines store हो रही है तो उसके साथ जो energy associated है उस energy की energy density क्या होगी मैं इस energy per unit volume क्या होगी अगर हम देखना जाएं तो कुछ नहीं करेंगे simple सही काम है कि बाई total energy निकालेंगे और total जो बीच में volume है total जो volume है parallel plate capacitor के बीच में उससे divide कर देंगे this will be our energy per unit volume simple इक्तम तो ये सब काम आज हमें करना है है ना तो और इतनी बात हम कर चुके थे type of capacitor clear तो मैंने क्या कहा था कि दो conductors होंगे आपके पास एक conductor से आप Q charge उठा के दूसे conductor पे put कर दोगे तो this will be plus Q and here it will be minus Q और आप potential difference measure कर लोगे दोनों conductors के बीच में let it to be let delta V will be equal to V अब आपको ये जो potential difference आपने निकाला है इसको आपने capital V से denote कर दिया clear अब जो आप capacitance निकालोगे C is capacitance this will be Q by V itself जो potential difference आपने V निकाला था वो denominator में आएगा और जो charge आपने ट्रांसर किया था एक conductor से दूसरे conductor में वो numerator में आ जागे यही basic है यह basic है आपका तो यह basic हमने use किया था कहाँ पे जब हमने एक parallel plate capacitor की वज़े से उसका capacitance निकालने कोशिश की थी last lecture में कितना आया था वो that will be K epsilon naught A upon D where K is the dielectric constant of the medium between the parallel plate capacitor ठीक और जब यह medium A था तब K की value simply 1 हो गई थी so it will be epsilon naught A upon D इतनी बात हम कर चुके है ठीक, dielectric क्या होता है dielectric medium क्या है ठीक, इसकी बात हमने करी थी कि भाई जब 2 charge particles से उनको air में रखा है तो मालों की बीच में force अगर F है और वही charge system को उठा के अगर हमने किसी medium में रख दिया तो वो force कितने times कम हो जाएगा F by K हो जाएगा K is the dielectric constant of that medium तो भाई force कम हुआ है इसका मतलब electric field भी कम हो गई होगी तो इस concept का हमने use करके electric field का use करके हमने यहां से potential difference find out किया था ठीक, potential difference जो हमें दोनों conductors के बीच में find out करना है उसका तरीका सिर्फ यही एक नहीं है है ना, उसके और भी तरीके है potential difference हमने मान लिया पहली plate का potential निकाल दिया और दूसरी plate का potential निकाल दिया और दोनों को हमने subtract कर दिया, यह भी हम कर सकते है clear, तो इस तरीके से भी potential difference find out किया जा सकता है so that is all we have already discussed, now we are going to our topic that is spherical capacitor, तो समझते हैं क्या है यह होगे students, so let us move on the spherical capacitor spherical capacitor क्या होते हैं, फिर से दो spherical conductors separated by a distance यह भी हो सकता है और ऐसा भी हो सकता है कि एक conductor के अंदर, एक spherical conductor के अंदर हमने दूसरा spherical conductor रख दिया हो, ठिक तो यह भी एक spherical capacitor हो सकता है clear, तो हमारा जो discussion होगा वो second वाले पे ही होगा कि भाई, जब एक conductor के अंदर, एक spherical conductor के अंदर हमने दूसरा spherical conductor रख दिया है, ठिक तो यह जो system है, यह capacitor system, ठिक है because the capacitor is a system with two conductors separated by an insulator तो कुछ ऐसा ही system है आपे, कि भाई, यह conductor है और यह दूसरा conductor है जिसके बीच में air का medium अब air का medium है, तो वो insulator है, तो this is a capacitor system, ठिक, so this system is known as spherical capacitor, अच्छा अब हमें इस capacitor का capacitance निकालना है, तो capacitance निकालने का तरीका वही है, students क्या, कि एक capacitor एक conductor से charge Q निकालके दूसरे पे रख दो, एक पे plus Q चार्ज आजाएगा, एक पे minus Q चार्ज आजाएगा, और फिर वही basic कि आपको potential difference दोनों conductors के बीच में find out करना है, आप ऐसे भी कर सकते हो कि electric field बीच में find कर लो और फिर delta V is equal to minus E dot dr, जो हमने सीखा है already, उससे भी कर सकते हो, और दूसरी चीज आप ये use कर सकते हो कि पहले sphere का capacitance निकाल दो, पहले sphere का potential निकाल दो, that will be V1, दूसरी sphere का potential निकाल दो that is V2, और दोनों को subtract भी आप कर सकते हो, clear, दो method है आपके बाद तो जो भी आपको easy लगे उससे एक बाद करने कोशिश करो, और इस system का आप capacitance find करो, वीडियो pause करके खुश से, ठीक है, उसके बाद उसके बाद आप आगे का derivation देखोगे, clear, so start तो चलिए, क्या करेंगे, यह जो अंदर वाला capacitor है और यह जो बाहर वाला capacitor है, तो बाहर वाले capacitor से हम Q charge उठाके, अंदर वाले capacitor पे रख देंगे तो जो अंदर वाला capacitor है, उस पे charge Q आ जाएगा, ठीक है और बाहर वाले पे charge, minus Q आ जाएगा, और आख हुझ ऐसा की पता है कि यह जो Q charge है, यह इस पे uniformly distribute हो जाएगा इस तरह से है ना बजी, यह Q charge uniformly इस तरह से distribute हो जाएगा और minus Q charge भी, क्योंकि यह conductor है, ठीक, तो इसकी inner surface पे inner surface पे distribute हो जाएगा, वैसे अगर यह inside वाला conductor ना होता, तो जो minus charge है वो outer surface पे होता, लेकिन क्योंकि अंदर एक negative, एक positive charge रखा है, so the unlike charges will attract each other, hence the negative charge will be on the inner surface of the sphere, ठीक है, तो जो inner surface है, उस पे होगा यह negative charge और इसी system के बीच में अपनी electric field lines exist कर जाएगी, जिसकी वज़े से, इस system में energy store हो जाएगी, in the form of electrostatic energy, जैसा कि यह आपको दिख रहा है, बहुत simple है, simple है ना, तो यह energy आपको दिख रही है, कि यह energy इसमें store हो चुकी है, अब आपको इसका capacitance निकालना है, अभी हमें बस capacitance पे move करना है, बात भी हम समझेंगे कि कितनी energy इसमें store होई है, वो सब बात में बात हों दी, पहले capacitance देखते हैं, कि बाई, capacitance निकालने का बाई तरीका है, कि अब हम पहले जो छोटा वाला sphere है, उसकी radius small a है, और जो बड़ा वाला sphere है, उसकी radius small b है, तो अब आपको potential find out करना है, अगर आप observe करो, कि इसका potential बाहर वाले का V1 है, और चलो बाहर वाले का potential आप मान लो, this will be V2, और अंदर वाले का potential आप मान लो V1, clear? तो अब आप ज़रा देखो, कि V2 कितना हो जाएगा, V2 का जो potential है, इस ता कि नुमेरिकल्स हमने लगाएं कि जब sphere के अंदर sphere रखाओ, तो potential क्या हो जाता है, किसी particular sphere का, ठीक, तो वही है, कि आपका जो यह जो बाहर वाले sphere, इसका potential अगर आपको निकालना है, तो इसका potential वही होगा, जो इस charge की वएज़ से, इस minus Q charge की वएज़ से, जो कि एक shell में distributed है, तो इस minus Q की वएज़ से, जो sphere का potential होगा, प्लस, जो इस plus Q की वएज़ से, इस sphere का potential होगा, ठीक, तो हम क्या करने वाले हैं, हम बस यही लगाने वाले हैं, कि भाई, shell की वज़ए से, जो potential होता है, वो उसके अंदर जो है, वही होता है, जो surface पे होता है, that is KQ by capital R, और बाहर जो है, वो होता है, KQ by small R, ठीक, बस इस concept का हमें यूज़ करना है, तो V1 जो है, V2, V2 की बात करते हैं पहले, so V2 is equal to, V2, जो अंदर वाले sphere की वाई से, पोटेंचिल होगा, वो this will be small b, R की जगा, R is the distance from the center of the sphere to the point where we have to find the potential, clear, so R will be replaced by small b, clear, अब ये तो आपने potential निकाल दिया, बड़े वाले sphere का, छोटे वाले sphere की वाई से, ठीक, जिस पे charge Q है, अब आपको बड़े वाले sphere का potential निकालना है, लेकिन इस बाहर, इस charge, is minus Q charge की वाई से potential निकालना है, ठीक है, जो की, खुद उसी sphere पे distributed है, तो this will be K times minus Q divided by what, divided by simply B, ठीक है, अब ये वाला formula हमने लगा जाया है, inside वाला, ठीक है, so, अगर आप इसको add करोगे, तो आपको पता चलेगा, V2 is equal to nothing but zero, clear, V2 almost zero हो गया है, अब V1 find कर लो इसी method से, V1 will be, बहुत ही simple है, खुद से करो, V1 will be, V1 means potential of inner surface, potential of inner surface, तो inner surface का potential, खुद inner surface की वाई से, inner sphere की वाई से, प्लस outer sphere की वाई से, तो inner surface का, inner sphere का, जो potential है, खुद उसकी वाई से वो चेक करते हैं, पहले, this will be, KQ divided by what, divided by small a, clear, यह वाला formula यूज किया है, inside वाला, ठीक, प्लस, प्लस बाहर वाले sphere की वाई से, K minus Q, divided by what, divided by simply small b, यह वाला formula यूज किया है, फिर से, अंदर वाला, ठीक, inside, बड़े वाले sphere के लिए हमें, यह ऐसा लग रहा है हमें, inside potential find out करना है, ठीक है, अंदर वाले sphere भी find करना है, मतलब इसका ही है, कि बड़े वाले sphere की वाई से, उसके अंदर potential find out करना था, तो अंदर potential find out करना है, तो KQ by capital R, where capital R is the radius of sphere itself and small r is the distance between the, distance between the center of the sphere and the distance and the point where we have to find the electric field or electric potential, ठीक है, तो यहां से यह आपका V1 आचुका है, V1 solve कर लीजे, this will be KQ common ले लिया, this will be 1 by A minus 1 by B, so here it will be KQ into B minus A divided by AB, clear students, यह आपका potential आगया और potential difference भी यह हो जाएगा, potential difference अगर आप निकालोगी, तो this will be V equal to V1 minus V2, this will be equal to simply V, because V1, because V2 equal to 0, clear, so we can write that this is the potential difference V, अब आपको capacitance find out करना है, तो capacitance के लिए मैंने आपको simply बताया है, what? C is equal to, जो charge आपने transfer किया, discharge divided by potential difference between the conductors, तो बस यह करना है आपको Q divided by what? Q divided by KQ into B minus A divided by AB, so जो capacitance आपका आजाएगा इस system का, बहुत important formula आने वाला है, this will be, this will be AB divided by B minus A और into कर देंगे हम, into किससे कर देंगे? This will be K1 by 4 pi epsilon not, तो 4 pi epsilon not AB divided by B minus A, this will be the capacitance of this spherical capacitor, ठीक है? तो यही method था, पूरा method वही है जो हम देख शुके हैं और यह हमाया पास हमको मिल गया है, capacitance of a spherical capacitor, ठीक, यह formula बहुत important है, इसको copy में, पहले तो derivation note करें अपने copy में, जैसा कि आप अभी तक कर रहे हैं, ठीक है? उसके बाद derivation CBSC के लिए बहुत important है, ठीक, और competitive exams के लिए बहुत important है, कहीं-कहीं, कहीं-कहीं ऐसा capacitor दे सकते हैं, आपको जहां जो देखा ही ना हो, तो method यही रहेगा, method बहुत important है, ठीक है? तो 4pi epsilon 0, 4pi epsilon 0, AB divided by B minus A is the net capacitance of this spherical capacitor, ठीक, अब समझते हैं जड़ा, इसी से समझते हैं कि भाई, isolated capacitor क्या होता है? तो students isolated capacitor का बस simple सा यह meaning है, कि जो बाहर वाला conductor है, जिसकी radius B है, ठीक, वो इतना बड़ा हो जाए, कि इसकी approach से ही दूर हो जाए, है ना? मतलब कि वो, उसकी जो radius है, small B की जो, small B जो है, वो tend to infinity हो जाए, इसका मतलब यह जो बाहर वाला conductor यह इतना बड़ा हो चुका है, कि छोटा वाला conductor जो है, वो ऐसा लगदा, isolator रखा हुआ है, है ना? जबकि बड़ा वाला conductor भी है, तो कोई भी अगर conductor है आपके पास, समझ लीजे, कोई भी conductor है, वो as it is, एक capacitor की तरह, एक isolated capacitor की तरह, treat किया जा सकता है, हम माल लेंगे, कि इसका जो दूसरा conductor है, जिसके अंदर यह रखा हुआ है, वो conductor आपका कहां पे है, infinite radius का है, मतब बहुत बड़ा इतना बड़ा है, कि यह जो conductor आपको दिख रहा है, यह बहुत छोटा है उसके हिसाप से, comparatively बहुत छोटा हो चुका है, ठीक, इस वज़े से हमें लगता है, कि यह जो इसफेर है अंदर वाला, यह isolated sphere है, ठीक, पहले तो आप यह नोट कर लो, फिर हम सम होता है, isolated capacitor होता क्या है, तो अगर यह हम बाहर वाला conductor हटा दें, ठीक है, अगर हम यह बाहर वाला conductor हटा दें, तो students हमें क्या लगेगा, कि भई, इस बार, इस बार, यह जो system है, यह एक isolated conductor है, और यही होता है एक isolated capacitor, ठीक, isolated capacitor का मतलब यह है, कि जो दूसरा sphere है, उसकी radius infinite हो च जाएगा, बस simply आप क्या करोगे, B tends to infinity कर दो, अगर आप B tends to infinity कर दोगे, hence it will be simply 0, तो यहां से KQ by A आजाएगा, KQ by A potential आजाएगा, और जब आप capacitance निकालोगे इसका, C is equal to, फिर से होई, Q divided by, potential difference, Q divided by KQ by A, this will be KQ by A, तो A तो ऊपर चला जाएगा, and Q से Q cancel out, K की value आप 1 by 4 pi epsilon not put करोगे, so this will be 4 pi epsilon not A, where A is the radius of the isolated capacitor, A is the radius of the isolated capacitor, A जो है, यह isolated, जो आपका capacitor है, isolated spherical capacitor जो है, यह उसकी radius हो जाएगी, small है, ठीक, तो spherical capacitance जो है, वो है, 4 pi epsilon not AB upon B minus A, और जो आपका, और जो आपका isolated spherical capacitor का capacitance है, वो 4 pi epsilon not A है, यहां से आप दोनों से देख रहों कि भाई, जो capacitance है, वो potential और charge पर नहीं depend कर रहा है, वो किस चीज़ पर डिपन कर रहा है, वो geometry, size और medium पर डिपन कर रहा है, और epsilon जो हम जानते है, permittivity of medium होती है, जो कि permittivity of free space times dielectric constant होती है, means epsilon is equal to epsilon is equal to epsilon not K, ठीक है, तो मतलब अगर कहीं पे भी आप से कह दिया गया कि भाई, हमने यहां पे इस capacitance में अंदर dielectric medium रख दिया है, air को हटा के dielectric medium रख दिया है, तो अब आप बताईए कि capacitance कितना times हो जाएगा, तो capacitance students हमेशा k times increase हो जाएगा, अभी हम एक question देखेंगे इसमें, ठीक, जब dielectric slab रख रहे हैं, variable cross section का, तब हम समझेंगे कि कितना क्या capacitance इसका हो जाएगा, ठीक है, so this is all about the capacitance of spherical capacitor, अब हम बात करेंगे कि cylindrical capacitor का capacitance कैसे निकाला जाएगा, ठीक है, so this is very simple problem, आप खुझ से solve कर सकते हो कि अब एक cylinder के अंदर दूसरा cylinder होगा, जो की capacitance system मना रहा होगा, तो वही method है अपना पूरा, कि किस तरीके से उसका capacitance निकालेंग, बहुत simple है, क्या करोगे, अंदर बाहर वाले से charge q उठाके अंदर वाले पे plus q कर दोगे, और बाहर वाले पे अपने आप minus q आ जाएगा, फिर आप इन दोनों cylinders के बीच में, यहींकि surface के बीच में आप potential difference find out कर लोगे, ठीक है, gauss glow से पहले electric field भी find out कर सकते हो, फिर वहाँ से minus e dot dr के integration से delta v find out करोगे, वहाँ से आप जब delta v मिल जाएगा, then you will simply apply that capacitance of any capacitor is equal to q divided by delta v, simple, ठीक, तो यही आपको use करना है, ठीक, अब आप find out करो, capacitance of a spherical capacitor, चले, ओके student, तो आगे हम बात करते हैं, the capacitance of cylindrical capacitor, तो पहले समझी cylindrical capacitor क्या है, कि एक cylinder है हमाँ पास, जो आपको यह black color से दिख रहा है, बना हुआ, ठीक, जिसकी radius आपको small a दी गई है, ठीक, और दूसरा cylinder है, यह जो आपको blue dotted line से बना हुआ दिख रहा है, ठीक है, जिसकी radius जो है वो आपको small b दी गई है, ठीक है, तो अगर आप इस cylinder system को, इस system को, अगर आप उपर से top view इसका दिखाया जाए, उपर से observe करते हो, cross sectional view, तो वो कुछ इस तरह के दिखेगा कि भाई, अंदर से यह radius small b का है, cylinder, और यह बहार जो cylinder है, वो, sorry, यह अंदर वाला cylinder small a radius का है, small a की radius का है, और यह जो बहार वाला cylinder है, this will be of small b, clear, यह system है आपका, यह जो system है, तो फिर से वही चीज है, दो conductor है और separated bio insulator, तो यह भी एक capacitor system है, अब बस हमें इसको charge करना है, इसमें हमें energy को store करना है, electric field को इसमें store करना है, ठीक, तो store कैसे करेंगे, वही method है क्या, कि क्यों charge उठाएंगे, बाहर वाले conductor से और अंदर वाले conductor में रख देंगे, ठीक, तो एक energy store हो जाएगी, electric field हो जाएगी इसके बीच में, charges के बीच में electric field exist करने लगे ही, जिसकी वज़े से हम क्या सके हैं कि इस conductor में electric field lines stored है, electrical energy, electrostatic energy stored है, ठीक, तो बस वही concept है, तो this is a cylindrical capacitor system, ठीक, और इसकी जो length है students, इसकी जो length है, वो मैंने दिखाई इतनी है, लेकिन ये एक infinite length का भी हो सकता है, ठीक, infinite length का भी हो सकता है, clear, तो आप जैसा की जानते हो, आप जैसा की जानते हो कि आपको capacitance find करना है इसका, ठीक, तो capacitance find करने का तरीका वही है, हम Q charge को उठाएंगे, एक conductor से दूसरे conductor में रखेंगे, ठीक, उसके बाद हम दोनों conductors के बीच का potential difference observe करेंगे, then capacitance of this capacitor will be equal to delta V divided by, sorry, Q divided by delta V, where Q is the charge transferred from one conductor to another conductor, basic वही है, है न, तो basic से चलिए और कुछ solve कीज़े इसको, I hope that you can solve it by yourself, ठीक, it will be very easy and it can be solved, ठीक, तो लेकिस स्टार्ट, अगर आप एक Gaussian surface ले लो, students, अगर आप यहाँ पे इस तरह से इस cylinder के according, इस cylinder की length का एक Gaussian surface ले लो, जो यहाँ पे मैं इस तरह से green color से दिखा रहा हूँ, ठीक है, तो यह जो Gaussian surface आप लोग है, इस Gaussian surface से अगर आप flux observe करने कोशिश करो, ठीक है, so this flux will be, suppose the electric field will be outside, because here is the charge, here is the charge, plus Q, अंदर वाले cylinder पे जो charge आएगा, this will be plus Q, और बाहर वाले cylinder पे charge मैंने minus Q ले लिया, मतलब मैंने क्या किया है, एक Q charge उठा है, जो कि इस conductor से, इस conductor में transfer कर दिया है, तो अब यह charge जो है, यह uniformly surface पे इस तरह से distribute हो जाएगा, clear, आफिर जिस तरीके से भी distribute होना होगा, uniformly distribute होगा यह charge, clear, और इस surface पे minus charge distribute हो जाएगा, minus charge, clear, अगर मैं इस cylinder को इस तरीके से दिखाता हूँ, कि भाई यह जो, यह cylinder है अंदर वाला, ठीक है, और यह जो है, यह आपका बहार वाला cylinder है, ठीक है, तो मैं क्या कर रहा हूँ, मैं यहाँ पे आपको charge distribution दिखा रहा हूँ, वो कुछ इस तरीके का है, positive charge अंदर, और equal amount का negative charge जो है, वो आपका बहार आ जाएगा, uniformly distributed charge system, और आपने जो gaussian surface ली है, वो कुछ इस तरह से ले लिए, ठीक, अब आप यह बताएए, कि भाई, जब आप gaussian surface लोगे, मालो यह cylinder है, यह cylinder है, ठीक, और इस से electric field lines इस तरह से बहार आ रहे हैं, readily outward, ठीक, और आपने gaussian surface इस तरह से ले रखा है, तो आप खुद बताओ, कि जो area vector is gaussian surface का, और जो electric field vector का जो angle होगा, अगर इस point पर हम देख रहे हैं, तो electric field vector readily outward, और area vector is also readily outward, hence the angle between electric field vector and the area vector is always going to be 0, तो जब 0 हो जाएगा, तो हम gauss law लगाते हैं, gauss law, from our gauss law, यहां मैं लिख देता हूँ, gauss law, so surface integral of e dot ds will be equal to q enclosed upon epsilon naught, तो e dot ds को जब आप dot product लोगे, so this will be simply e into ds into cos 0, and cos 0 will be 1, so e ds हो चुका है यह, ठीक है, vector वाला हटा दिया है मैंने, अब आप समझ रोगा कि electric field जो है, यह पूरी gaussian surface में constant होगी, क्योंकि electric field because of a cylindrical wire, or cylinder, dependent on the distance from the axis of the cylinder, distance from the axis, और वो दोनों, वो gaussian surface पे हर जगा constant है, यह जो हमारी cylindrical gaussian surface है, green से जो दिख रहे हैं आपको, ठीक, इस तरह से यह जो हमने gaussian surface ली है, यह, यह gaussian surface, इसकी ऊपर वाली base और नीचे वाले base, से तो कोई electric field pass out नहीं कर देगी, तो उसका flux zero होगा, अब जो भी electric field पास आउट कर देगी, वो यहाँ से करेगी, और वो पूरी surface में constant होगी, uniform होगी, तो वो electric field surface integral से बाहर आ जाएगी, अगर lambda मान नहीं, इस cylinder पे linear charge density है, linear charge density विल बी lambda, तो lambda times capital L, lambda times L और L जो है यह cylinder की हमने length मान ली, infinite length का भी हो सकता है, लेकिन हमने यहाँ पे finite length का cylinder लिया, clear? So this will be E into Ds, means surface area जहां से electric field lines cross कर रही हो, तो electric field lines आपकी इस area को cross कर रही है, इस area को, means curve surface area पूछा गया है, and this will be 2 pi RL, यहाँ दखेंगे, इसमें base का area गलती से भी मत ले लेना, क्योंकि base से कोई भी electric field pass out नहीं कर रहे हैं, तो उससे flux जो है वो 0 है, आपको सिर्फ जो flux मिलेगा, वो curve surface की वज़े से ही मिलेगा, So this will be E into 2 pi RL, this will be equal to lambda into L, So यहाँ से जो electric field आपने निकाले, this will be lambda divided by 2 pi R, और यहाँ पे epsilon 0 से भी divide था, So this will be lambda upon 2 pi epsilon 0, epsilon 0 R, यह आपकी electric field आ चुकी है, यह अपना एक result है, जो हम पहले भी निकाल चुके हैं, लेकिन मैंने यहाँ पे एक बद फिर से Gauss Law को यूज़ करके, यह result निकाल दिया, ठीक है, तो electric field अब आपकी आ चुकी है, अब आपको क्या करना है students, अब आपको से potential difference find out करना है, ठीक, तो यह एक cylinder है, ठीक, यह एक cylinder है, जिसकी radius small a दी है, और यह दूसरा cylinder है, जिसकी radius small, जी हाँ, बी दी है, clear, और इसमें आपने, चार्ज रखा है positive, clear, और इसमें आपने चार्ज रखा है negative, यह बाहर वाला cylinder है, यह जो black से दिख रहा है, इसमें आपने चार्ज रखा है negative, तो इसके बीच में electric field lines stored है, electric field lines इसके बीच में stored है, और वो electric field lines जो है, उनकी direction भी आपको पता है actually, वो इस तरह से positive to negative हो जाएंगी, क्यों भई, सही है, तो इस तरह से यह electric field lines stored है, तो अब आप खुद से बता सकते हो, खुद से बताओ, कि कौन सा cylinder high potential पे होगा, inside वाला cylinder और outside वाला cylinder, as you all know, that the electric field lines are going radially outward, इसका मतलब क्या है कि, electric field lines उस direction में बीच जहाँ potential decrease हो रहा हो, इसका मतलब radially outward direction में potential decrease होता चला जाएगा, इसका मतलब, small a वाला जो cylinder है, जो छोटी radius वाला cylinder है, वो high potential पे होगा, और बड़ी radius वाला cylinder low potential पे होगा, so अब आपको क्या करना है, potential difference find out करना है, so it will be simply, dv का integration हो जाएगा, dv का integration हो जाएगा, ठीक है, और यहाँ पे, यहाँ पे e dot minus e dot dr का integration हो जाएगा, जब आप integrate करोगे, तो आप से limit पूछी जाएगे, ठीक है, तो limit जब आप, जब आप a की limit रखोगे, radius की limit रखोगे आप यहाँ पे, तो radius जब a रखोगे आप, small a, तो आपको va मिलेगा, clear, और जब radius आप b रखोगे, तो आपको vb मिल जाएगा, जैसा कि आप जानते हैं, vb माइनस va जो है, वो negative होगा, तो आप पहले, आपको potential positive चाहिए, तो आप पहले, b रख दो, और फिर a रख दीजे, b to a, clear, तो आपको जो इस बाद potential difference मिलेगा, वो va माइनस vb होगा, और हमें निकालना भी va माइनस vba, चलिए confusion दूर करते हैं, आप अभी va माइनस vb नहीं, vb माइनस va ही find कर लो, उसके बाद हम, खुद va माइनस vb find out कर लेंगे, clear, तो आप यह देखो, a पे va, और b पे, vb, so this will be vb, minus, this will be your vb, minus vb, va, clear, is equal to, electric field की value रख दोगे, that is, lambda upon 2 pi epsilon 0, r, सब कुछ constant है, r, 1 by r variable होगा, तो 1 by r का, जो dr के टमें integration होगा, that is, ln r, तो integration जो हो जाएगा, this is, lambda upon, 2 pi epsilon 0, ln, r, और limit लग जाएगी, by a से b, clear है, एक minus sign भी बाहर दो, तो यहाँ से students जब हम find कर रहे है, इसको मैं यहाँ से continue करता हूँ, ठेक है, अब समझे, जो potential difference आएगा, this will be, vb minus va, is equal to, is equal to lambda upon 2 pi epsilon 0, lambda upon 2 pi epsilon 0, ln, b by a, और एक minus sign भी था, जो कि हमें साफ साफ बता रहा है कि, b जो है, वो low potential पे होगा, और a high potential पे होगा, क्योंकि, b is greater than a है, तो यह quantity positive है, और यह सब तो positive था ही, तो overall negative हो गई, इसका मतलब, vb is smaller than va, so what we have to find is, va minus vb, this will be equal to students, lambda upon 2 pi epsilon 0, ln, b by a, clear? और आप आप समझ रहो, आप जैसे ही समझ रहो, capacitance क्या हो जाएगा, so capacitance of cylindrical capacitor, will be equal to q by v, and hence, q divided by v is lambda, lambda को आप क्या लिखोगे, q by l, q by l, तो 2 pi epsilon 0, l into ln, b by a, तो यहाँ से आपका result आजाएगा, and result will be, capacitance जो है इसका, जो capacitance है, वो क्या आगया है, वो simply students, वो आपका अलग pen से लिख देते हैं, result, c is equal to, this will be, 2 pi epsilon 0, l divided by ln, b by a, यहाँ लिखेंगे, b उपर है, a नीचे है, clear, so this will be our, capacitance of cylindrical capacitor, थिक, बहुत लोग नहीं निकाल भी दिया होगा, अपने आप ही कर दिया होगा, थिक, I hope that, this thing, this topic is very much clear to you, अब आप, किसी भी system का, capacitance निकालने के लिए, capable हो, थिक है, तो बहुत ही simple चीज है, वही अपना basic बस पकड़ के चलो, बाकिसा अपने आप चीजे होती ही चली जाएंगी, यह बहुत ही simple problem थी, ठीक है, बहुत ही simple problem थी, और, इस तरीके के जितने भी concept हैं, अब आप कर सकते हो, ठीक, तो आप देख लो, यह भी expression है, spherical capacitor से भी एक expression आया था, पहले plate capacitor में हमने 2-3 expression देखे थे, तो सारे देख लो, और खुद बताओ कि capacitor जो है, capacitance जो है, किसी भी capacitor का, वो किस पर depend कर रहा है, वो सिर्फ, वो सिर्फ, shape, size, और, third thing, medium पर depend कर रहा है, medium of insulator, clear, so that is all about the cylindrical capacitor, अब हम मूव करते हैं, toward energy associated with the capacitor, ठीक है, energy associated with the capacitor, okay students, so there is a question based on the capacitor, to find the capacitance of a system, चलिए, देखते हैं, इसमें क्या है, कि इस question को पहले, करने के पहले, कुछ चीज़े मैं यह बताना चाहूँगा, कि माल लीजे, यह अपना एक parallel plate capacitor है, ठीक है, और इसके साथ, एक दूसरा, यह parallel plate capacitor लगा दिया, ठीक, तो यह जो system है, यह जो system है, इसको हम बोलेंगे, capacitors जो हैं, वो, capacitors जो हैं, वो simply, series में लगे हुए है, clear, अगर यह point A है, और यह point B है, इस A और B के reference में अगर हम बोलें, तो हम को यह समया रहे हैं, कि यहाँ पर capacitors, series में लगे हुए हैं, clear, तो जिस तरीके से आपको याद होगा, कि जब resistance की बात हम करते हैं, आपने 10 और 9 ख्लास में पढ़ा होगा, कि जब resistance की हम बात करते हैं, तो वहाँ पर जब resistance का arrangement होता है, तो resistance का arrangement एक series arrangement होता है, और दूसरा parallel arrangement होता है, ठीक, तो series arrangement को अभी आप इस तरीके से समझेए, कि एक के बाद एक, one after the another, one after another, clear, एक खतम हुआ, फिर दूसरा शुरू हुआ, series, serious, clear, serious मतलब समझ रहो न, कि एक के खतम होने के बाद, दूसरा start हुआ, ठीक, so this is series arrangement, clear, और क्या, parallel arrangement क्या होता है, कि जब, दो capacitors, एक साथ initiate हो, और एक साथ, खतम हो जाए, clear, so this is our parallel arrangement, this is series arrangement, series arrangement, and this will be our parallel arrangement, इसमें आप देख सकते हो, कि दोनों capacitor, यह वाला capacitor, यहां से शुरू हुआ, और यहां खतम, और नीचे वाला capacitor भी यहां शुरू हुआ, और यहां खतम, so this, this is the example of parallel arrangement, तो कभी भी series arrangement, और parallel arrangement, अगर आपको देखना हो capacitor का, clear, तो यह आपका, यह आपका एक parallel plate capacitor है, capacitor को हम, जिस तरीके से resistance को, हम इस तरह से show करते हैं, है नए students, यह register है हमारा, उसी तरीके से हम capacitor को, इस तरह से show करेंगे, दो devices हैं, एक capacitor show कर रहा है, और एक, एक resistance show कर रहा है, clear, तो capacitor को show करते समय, हम positive और negative भी बना सकते हैं, कि भाई, इस plate पे positive charge है, और इस plate पे हमारा negative charge है, ठीक, तो इस question में, जो आपको ज़रूरत पढ़ेगी, एक छोटी चीज की ज़रूरत पढ़ेगी, वो यह है, कि भाई, जब capacitors का arrangement, parallel होता है, parallel arrangement होता है, तो यह simply, simply, इनका algebraic addition हो जाता है, algebraic addition हो जाता है, means simply, इसका scalar type का addition हो जाता है, scalar addition, बस इस छोटे से concept की हमें, जोद पढ़ेगी, अभी हम आगे, parallel और series arrangement अच्छे से देखेंगे, भी जैसे हम, जैसे हमने 10th class में बात करी थी, कि arrangement of registers, उच्छी तरीकर से हम बात करेंगे, arrangement of capacitor, capacitor series में, capacitor parallel में, कप कैसे arrange करे जाते हैं, उस पर अच्छे-च्छे कोशन हम देखेंगे, लेकिन आज के section में नहीं, ठीक हैं, आज के section में यह numerical पूरा करते हैं, ठीक, so let's start, समझते हैं, क्या numerical है, before solving it, so the numerical is, a capacitor has rectangular plates, of length A, clear, तो capacitor जो है, उनके पास, दो capacitor है, ठीक है, दो conductors है, ठीक, दो plates हैं, विकें से, तो जो दो plates है, उनकी जो length है, वो small A है, और जो उसकी width है, वो small B है, clear, मतलब ये जो length है, ये जो बड़ी वाली length, आपको दी गई है, ये small A है, और ये जो width, इसकी आपको दिख रही है, ये width, this will be small B, and this will be your A, clear, so ये आपको दिया है, दो rectangular plates है, एक उपर है, और एक नीचे है, लेकिन इनोंने क्या कहा है, किसी general angle theta पे, समझ दो, किसी general angle theta पे, इस तरीके से inclined है, अपनी top plate, ठीक है, तो आगे पढ़ते है, at a small angle as shown, तो वो small angle कितना है, वो theta हो जाएगा, so the plate separation varies, from D is equal to Y naught, means, जो separation है, वो यहाँ पे minimum है, और वो separation जो है, यह D is equal to Y naught के बराबर है, यहाँ separation Y naught है, और यहाँ पे जो separation है students, वो separation to Y naught है, मतलब simply आपको इस लिए यह बताया गया है, ताकि आप यह angle theta find out कर सुको, theta कैसे find करोगे, theta के लिए आप क्या करोगे, कि भाई, आपको यह जो distance दी गई, यह जो नीचा अली plate है, इसकी length तो small a ही हो जाएगी, okay, so if this will be small a, then this theta can be find by this triangle, आप इस triangle को देखिए, यह जो उपर यह length Y naught है, और यह पूरी length 2 Y naught है, इसका मतलब यह जो यह length हो जाएगी, this will also be Y naught here, and this will be A, so tan theta is equal to, simply tan theta will be equal to, what? tan theta will be equal to, Y naught upon A, simple, ठीक, तो यहां ज़राबने theta भी निकाल लिया, अभी देखते हैं, इसकी जरूत हमें पड़ती ही की नहीं, लेकिन देख लेंगे आगे, तो आगे क्या कारिया है, कि भाई, the plate separation varies from D is equal to Y naught, 2 at the left, to D is equal to 2 Y naught at the right, clear? where Y naught is much less than A, why not जो है, वो A से बहुत छोटा है, B से बहुत छोटा है, calculate the capacitance of the system, अब आपको इस system का capacitance find out करना है, तो students, इस question में हम फिर से वैसे नहीं चलेंगे, कि भाई, हमने उपर एक charge Q रख दिया, और नीचे वाली plate में minus Q रख दिया, फिर हमने electric field find out करी, वैसे भी कर सकते हो आप, वो भी simple तरीका, वैसे भी कर सकते हो, बट इस बार हम, हमको जो पता है, हम उसको use करने कोशिश करेंगे, हमें क्या पता है, कि जो पैलर plate capacitor है, जो पैलर plate capacitor है, उसकी वज़े से हमें electric field पता है, कितनी होती है वो, वो electric field होती है students, वो जो electric field होती है, because of पैलर plate capacitor, वो होती है के, epsilon 0 A upon D, और जब air medium हो, जब air medium होता है, तो जो capacitance होता है, this capacitance will be, epsilon 0 A upon D, मतलब जो capacitance है, पैलर plate capacitor का, वो simply epsilon 0 A upon D हो जाएगा, simply epsilon 0 A upon D हो जाएगा, clear, क्योंकि air medium है, तो बस अब आप यह समझें, कि भाई, यह जो आपका system है, यह इसी तरह के, infinite capacitor से मिलके बनाए, क्यों हम ऐसा कर रहे हैं, हम इसको एक capacitor क्यों नहीं मानना है, पर अगर हम एक capacitor वाला formula यूज़ करेंगे, तो आप खुद बताइए, हम इसमें small d क्या रखेंगे, d is the distance between the plates, और वो distance change हो रही है, clear, तो हमको एक unique distance नहीं है, तो हम क्या करेंगे, हम इसको infinite capacitance में तोड़ देंगे, और हम एक element select करेंगे, उस element की वज़े से हम capacitance निकालेंगे, फिर हम integration का use करेंगे, इस तरह की जितने capacitance आएंगे, उन सब को हम add कर देंगे, clear, so from here we will get the net capacitance of this system, ठीक, तो आपको method समझ में आगे होगा, एक बाद video pause करके खुद से इसे solve कीजेगा, उसके बाद वापस आज़ेगे concept में, ठीक है, तो क्या करने वाले हैं, समझेगे, कि बाई, सबसे पहले हम x से distance पे, एक x की distance पे एक छोटा सा dx का element लेंगे, ठीक है, left से x की distance पे हमने एक छोटा सा dx का element ले लिया, यह जो element हमने लिया, यह एक छोटा सा dx का element ले लिया, ठीक है, अब आप यह बताइए, इस dx के लिए आप ये length निकाल सकते हो ठीक, if this will be y not ये जो ये length है ये y not ही रहेगी और ये उपर वाली जो length है ये भी आप निकाल सकते हो, ठीक है ये dx जो है ये बहुत छोटा है, बहुत छोटा सा element होगा clear, ये बहुत ही छोटा सा element होगा कि ये distance भी x लगेगी और ये distance भी पूरी x ही लगेगी हमको है ना, अब आप समझें कि भाई, ये जो distance हो जाएगी, ये कितनी हो जाएगी this will be from this triangle, tan theta is equal to what tan theta is equal to this distance, this perpendicular upon this base x clear, तो ये जो length है आपकी ये length इसको अगर मैं y बोल रहूं simply then this y will be y by x will be equal to tan theta and tan theta will be equal to y not upon a so here y is equal to from here y will be equal to students x y not divide by a ये अपना y आचुका है, clear अगर आप ये total distance measure करने कोशिश करोगे hence this will be y not plus y so this distance, this distance d will be equal to y not plus y not plus this तो y not comma ले लेंगे 1 plus x by a it is ये important है तो इस छोटा सा जो आपको capacitance यहां से जो छोटा सा capacitance मिलेगा इस छोटी सी plate का इस छोटे से plate system का this will be your dc this will be your dc clear dc means dc means छोटे से element का capacitance अब आपको ये dc समझना है ये dc क्या हो जाएगा this dc will be epsilon not a upon d epsilon not कोई दिक्कत नहीं है a area of this capacitor तो इसकी thickness जो है वो dx है और इसकी जो width होगी student वो small b के ये बराबर होगी ये है आपका छोटा सा छोटी सी plate जो है वो इस तरह से आपको दिख रही होगी इसकी width dx है और इसकी जो length हो चुकी है वो small b हो चुकी है clear so epsilon not a a हो जाएगा b times dx अगर कहीं पर भी confusion है तो एकदम अराम से सोचिए सबसमझ में आ जाएगा clear epsilon not a upon d अब d की जगा हम ये रख देंगे students this will be y not into 1 plus x upon a तो ये अपना dc आ गया means छोटे सा जो हमने element लिया है उस element की वज़े से capacitance अब आ चुका है clear अब आपको फिर से इस तरह की जितने छोटे छोटे element से उन सबको add करना है या फिर आप add कर सकते हो या फिर आप क्या करतो integrate कर दो है ना so we will go through integration और आप limit यहाँ पर लगाओगे जब आप x की limit क्या रखोगे 0 then the capacitance will be 0 जब आप x की limit क्या रखोगे small a then the capacitance will be c clear तो limit में कोई समस्या नहीं है अब आपको simple integration करना है simple integration okay so this will be जो constant है वो बहार आजाएंगे epsilon नोट बहार b बहार और नीचे से y नोट बहार आजाएगा a का LCM ले लेंगे तो a उपर आजाएगा a plus x और जब limit रखोगे आप तो 0 रखोगे तो simply a बचेगा ठीक है a रखोगे तो 2a बचेगा ठीक तो this will be this will be ln2 this will be your ln2 you can solve it by yourself you can solve it by yourself और okay you can solve it by yourself simple बस मैंने limit रखी है और कुछ नहीं किया है ठीक है so this will be your answer this will be your capacitance this will be your capacitance so your answer will be your answer will be c is equal to c is equal to epsilon 0 times b a b into a divided by y 0 into ln2 okay students so this will be your answer ठीक है तो बहुत ही simple problem था बस integration करना है बहुत ही simple हो चुका है यह problem ठीक इसमें एक शीज का यूज जो है वो मैंने पहला वो स्रीज अरिजमन क्यों बता ही यह आपको भी आगे समझ में आएगा अभी नहीं लेकिन आगे यह चीज आपको समझ में आएगी so this is all about this question simple सा basic हमने लिया एक बार समझ लीजे फिर से इस तरह से एक tilted plate रखी थी और एक straight एक horizontal plate रखी थी आपको capacitance निकालने को कहा गया है तो हम जो पैले plate capacitor वाला formula है उसी ही से चलेंगे इसमें है ना हमने क्या किया कि हाँ यहाँ पे x की distance पे हमने dx ले लिया अब इस dx पे हमने dc निकाला और इस dc को हमने integrate कर दिया so from here we will get c c and from here the value will be epsilon not b a divided by y not into ln 2 this is the most simple problem clear एक दम simple problem है ठीक complicated देखने में लग रही है लेकिन है ने complicated है ना हमने इसमे कोई भी वो अपना basic से नहीं चले हम हम इसमें इस से चलें इस ट्रिक से हम चलें ठीक है इस से हमने अपना पूरा capacitance निकाल दी है हम एक बार में क्यों नहीं लगा सकते है यह भी आप सबको सुर्म में आ गया होगा कि अगर एक बार में आप लगाना चाहता है epsilon not a upon d तो बताओ d कौन सा लोगे हम d नहीं ले सकते है न क्योंकि distance जो है पेल्ट के बीच में वो बरती चली जा रही है इस वज़े से हम इसको इस तरीके से कर रहे है clear so this is all about this question okay student so now we are going to discuss the about the energy stored in a capacitor तो हमें पता है कि भाई एक capacitor में अब यहां पे अपना एक बहुत interesting topic आने वाला है कितनी energy stored होती अब यह चेक करने जा रहे है ठीक मतलब आपको अगर capacitor पे चार्ज पता चल जाए ठीक या फिर आपको capacitor का potential difference पता चल जाए या फिर आपको capacitance पता चल जाए इन तीन चीज में से फिर से charge, potential और capacitor capacitance इन तीन अगर आपको बता चल जाती है तो आप बता दोगे कि उस capacitor में कितनी energy stored है उस capacitor में कितनी energy stored है तो इसकी बात करते हैं जड़ा अब इस capacitor में energy stored हुई कैसे है तो भाई जो आपने work किया है आप क्या कर रहो पहले माल लो इसमें कोई charge नहीं था पहले ये conductors इस तरह से रखे हुए थे clear अभी इन में कोई charge नहीं था कोई भी charge नहीं था तो इसमें कोई energy stored है क्या तो इस समय इसमें कोई भी energy stored नहीं है zero energy है clear अब आपने क्या किया आपने battery battery रहा है आप कहीं से battery आप जानते हो cell होती है clear simply अभी समझो battery क्या है battery is a simple cell to transfer charge forcefully clear from low potential to high potential ठीक मतलब हम charge को forcefully एक low potential से high potential पर रख रहा है high potential से तो low potential पर charge अपने आप travel कर जाता है ठीक लेकिन अब हम क्या कर रहा है charge को low potential से high potential पर रख रहा है तो battery का हमें use करना पड़ेग या फिरिम कहते हैं हमने कोई work किया हमने कोई force लगाया ठीक forcefully आपने किया कि आपने इस charge को उठा के यहां पे रखा forcefully clear forcefully means आपने कोई work किया होगा तो जो भी आपने work किया students जो भी आपने work किया है वही work उहां पर electric field के form में store हो गया है समझ रो, कोई externally नहीं वर्क आया है, ठीक, क्योंकि भाई, जो हम वर्क करेंगे, वही तो स्टोर हो जाएगा जाके, भाई, जो हमने इस charge particle पर वर्क किया, मान लेते हैं, कि हमने general time पर एक observe किया, समझेगा, एक हमने, ये initial था, initial case, फिर हमने एक general case लिया, general case के हमने बात करी, कि यहाँ पर small charge, यहाँ पर Q charge आ गया था, यहाँ पर minus Q charge आ गया था, क्योंकि हम transfer कर रहे हैं, clear, यह initially था, और यह एक general time T पर है, T equal to T seconds, clear, तो T equal to T seconds पर जब हमने पिच्चर देखी, तो हमने कहा कि, भाई, यहाँ पर इस समय, plus Q charge आ चुका है, हम minus Q charge आ चुका है, जो कि इस त गया तो अब अगर हम फिर से इसमें DQ transfer कर दें, इस DQ को अगर हम transfer कर दें, तो भाई, इस DQ को transfer करने में, इस DQ को transfer करने में हमें कुछ extra work करना पड़ेगा, और ज्यादा work, ठीक है, तो वो जो work होगा, वो हमने बोल दिया, वो जो work होगा, that will be DW, let it to be DW, clear, तो यह जो DW work कि किसी charge को अगर हम low potential से high potential पर लेके जा रहे हैं, then the change in potential is equal to, रियान से सुनियेगा, वही definition में potential की बोलने वाला हूँ, that the basic वही अपना, the change in potential is equal to the work done on test charge divided by the magnitude of test charge, simple, so, from the definition of potential, from the definition of potential, delta V, delta V is equal to work done on by external force divided by the charge itself, in moving the charge from low potential to high potential, we can say, clear, this is the change in potential, तो भाई, अगर आप हमें change in potential delta V पता है, तो जो net external work done है, वो भी तो Q हो जाएगा, Q times delta V, ठीक है, तो बस भाई हमें करना है, हमें DW find out करना था, ठीक, जितना भी DW हम जितना work करना है, वही work energy की फॉर्म में, electrostatic energy की फॉर्म में, stored हो जाएगा, कोई extra energy नहीं आएगी, clear, जो ह work करना है, वही work जो है, वो हमारा, electrostatic energy की फॉर्म में, stored हो जाएगा, so, this DW will be equal to, Q times, Q times delta V, लेकिन अगर हम इस case की students बात करें, students, अगर हम इस case की बात करते हैं, तो at a particular time पे, जो potential difference होगा इन दोनों के बीच में, that will be V, V is the potential difference between plates, okay, तो the work done will be, work done will be, कितना charge लेके जा रहे हैं, इस बार हम DQ charge को लेके जा रहे हैं, DQ charge को इस plate से उठाके, इस plate पे हम रख रहे हैं, students, clear, DQ times V, ठीक है, तो इस बार जो work done है, DW, this will be, V, यहां तो सिर्फ W था, तो जो DW हो जाएगा, this will be, DW is equal to DQ times V, ठीक है, तो अब आप बताएए, यह V जो है, students, यह V, आप capacitor के formula से, Q equal to CV से भी find out कर सकते हो, V is equal to Q by C, इस system का जो capacitance है, वो तो time पे depend करता, so, from here, we get, V will be equal to Q by C, this will be Q by C into DQ, तो यह आपका external work आ गया, और यही जो है, आपकी internal energy में store हो जाएगा, तो total आपने कितना work किया, जब plates अंचास थी, और जब plates पे charge plus Q और minus Q आचुका है, जब इस capacitor में charge plus Q आगया, ठीक है, तो कितना आपने work किया, वही work जो है, वो इन plates में, इन plates के बीच में, electrical energy, electrostatic energy की form में stored हो जाएगा, जाके, so, this work will be equal to, this work will be equal to, integration कर देंगे हम, this will be equal to Q square by 2C, Q square by 2C, आप Q equal to CV यहां रखोगे, so, you will get, you will get half CV square, फिर आप इसी में, फिर आप इसी में, फिर आप इसी में, V equal to Q by C भी रख सकते हो, so, you will get half Q times U, Q times V, आप C की जगा क्या रख दो, C की जगा Q by V रख दो, so, these are the three formula, these are the three formula, by which you can find the energy stored in a capacitor, energy stored in a capacitor, ठीक है, याद है, कितनी energy stored होगी, जितना हमने work किया है, ठीक, तो कितना work किया हमने, हमने work कितना किया, Q times delta V, by the definition of potential difference and potential difference between the plates, ठीक है, general time T पे observe किया, at a general time T, उस time T पे हमने देखा, इस पे plus Q charge, इस पे minus Q charge है, clear, तो जो charge transfer हुआ है, तो उसमें जो work होगा है, that will be DW, clear, so this DW work is going to, DQ जितना charge transfer हुआ और जो potential difference हुआ, जिस potential difference में उसको transfer किया गया, so this will be V, ठीक है, so DQ dot into V is the DW, clear, और जब हम indicate कर देंगे, V को हम रग देंगे Q by C, then the indication will be Q square by 2, Q square by 2C is going to half CV square, is going to half QV is the energy stored in a capacitor, ठीक है, तो यही वो energy है, जो कि एक capacitor में stored है, clear, आप अच्छे से समझ रहो, कि जो energy stored है, वो आपको कोई भी दो quantity पता हो, capacitance, charge, या फिर उसका potential difference, तो आप find out कर सकते हो, कि कितनी energy stored है, एक capacitor में, ओके students, तो यहाँ तक तो हमने बात कर ली, कि भ अब हम बात करेंगे, ठीक है, अब हम आगे next lecture में बात करेंगे, कि भाई, इस energy की energy density क्या होगी, means energy per unit, volume क्या होगी, इसकी हम बात करेंगे, तो students, तो सबसे पहले जो हमने capacitance की बात करी थी, उसे हमने को पता चला था कि capacitance is a device, capacitor is a device to store electrostatic energy, तो किस तरह से उसने energy को store किया, अब आपको clear pattern बन चुका होगा, कि भाई, charge को एक से दूसरे में transfer करके, जो हम work कर रहे हैं, यह उसी work को electric energy में convert कर लेता है, और कुछ नहीं करता, तो जिस तरह से अगर हम motor की बात करें, तो motor क्या करती है, motor electrical energy को mechanical energy में convert कर देती है, अगर हम dynamo की बात करें, तो dynamo क्या करता ह chemical energy में convert कर देती है, या फिर chemical energy को electrical energy में convert कर देती है, उसी तरीके से students, यह यह capacitor क्या काम कर रहा है, जो हम इसमें mechanical energy कर रहे हैं, जो हम इसमें energy दे रहे हैं, वो electrostatic energy के form में अपनी save हो जारी जागे, ठीक है, तो बस this is the concept of capacitor, ठीक है, इसके बाद हम अगले lectures में, हम energy density की बात क करेंगे, हम capacitor के अच्छे अच्छे numericals देखने वाले हैं, ठीक है, आज तो हमने सिर्फ एकी numerical देखा था, capacitor बाकी हमने electrostatic के numerical देखे थे, आगे हम capacitor के अच्छे अच्छे numericals देखेंगे, charging और discharging capacitor की समझेंगे, arrangement of capacitor समझेंगे, clear, और भी अभी बहुत interesting concept capacitor में बाकी हैं, जो हमें देखने हैं, जो हमें observe करने हैं, जिनकी हमें analysis करनी है, साथ में, ठीक है, so stay tuned और बहुत आराम से ये पूरा chapter आपको cover हो जाएगा, जिस तरीके से electrostatic आपने cover कर दिया, उसी तरीके से ये chapter भी हम और आप साथ मिलके cover कर लेंगे, okay, so stay tuned, thank you, this is all about this lecture.